नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका न्यूजिफाई में आज की सियासी वरतांत में हम आपको बताएंगे यूपी के मुख्य मंदरी योगी अधितिनाद की कहानी योगी अधितिनाद का जनम 5 जून 1972 को उत्राखंड के गड़वाल जिली में हुआ उस समय उत्राखंड उत्रप्रदेश का हिस्सा हुआ करता था अजे मोहन सिंग बिष्ट नाम से पैदा हुए योगी गोरकनाद मट से जुड़ने के बाद अपना नाम बदल कर अधितिनाद कर लिया योगी की पिता आनन सिंग बिष्ट वन विभाग के अधिकारी थे योगी आधितिनाद ने अपनी ग्रिजवेशन मैथेमेटिक्स में हेमवती नंदन बहुगुणा गरवाल युनिवरसिटी से हासल की 1990 में योगी आधितिनाद जब 18 साल के हुए थे तब ही आयोध्या राम मंदिर आंदोलन से जुड़ गए वही पे उनकी मुलाकात गोरकपूर मट के महंत अवेतिनाद से हुई जो राम मंदिर आंदोलन का नेतरित्व कर रहे थे अवेतिनाद से प्रभावित आधितनाद उनके सिश्ष बन गए फरवरी 1994 में उन्होंने महंत अवेतिनाद से दीक्षा प्राप्त की और योगी उनके नाम में जुड़ा योगी आधितनाद बनने के अगले महने से ऐसा हुआ जिसने अधितनाद की जिन्दगी बदल दी गोरकपूर युनिवरसिटी में फिजिक्स में MSC में एड्मिशन लिया पर पूरा नहीं किया और घर से चले गए छे महने तक घरवालों को पता ही नहीं चला कि अजय है कहां पिता आनन सिंग हर उस जगे खोजने गए जहां अजय के होनी की संभाव न थी लेकिन अजय नहीं मिले फिर किसे ने बताया कि उनका बेटा गोरकपूर के गोरकशनाद पीठ में है अब वो सन्यासी बन चुका है आनन सिंग को बहुत दुख हुआ लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सके भीक्षा लेने घर आये तो मा ने कहा मत जाओ बेटा लोट आओ सन्यासी बनने के बाद अजय अब योगी आदित्यनात बन गये थे 1993 में अपने गाउं पंचूर आये पहले की तरह जीन्स पैंट में नहीं बलके गेरुआ पहन कर सिर घुटा कर दोनों कानों में बड़े बड़े कुंडल और हाथ में खपर लेकर जिसने भी देखा उसने योगी को पहचानने के लिए अपनी आखें मली इसलिए कि एक बार में वो पहचान ही नहीं पाया कि ये अजय सिंग बिस्ठ है अजय घर के बाहर पहुँचे और भीक्षा के लिए आवाज लगाई घर की मालकीन आवाज सुनकर दर्वाजे पर आई तो अपने आखों पर यकीन नहीं हुआ जहां थी वहीं इस्थिर हो गई मुह खुला तो लेकिन शब्द नहीं फूटे आखों से आसों की धार बह निकली जो सत्य शाक्षात सामने खड़ा था उसे देखते हुए भी यकीन नहीं हो पा रहा था मा के सामने उनका बेटा युवा सन्यासी के वेश में खड़ा था मा चुप थी तभी आजट नात ने कहा मा भिक्षा दीजिए मा ने खुद को समाला और कहा बेटा ये क्या हल बना रखा है घर में क्या कमी थी जो भीक मांग रहा है योगी ने कहा मा सन्यास मेरा धर्म है एक योगी की भोग भिक्षा से ही मिटेगी आप भिक्षा में जो कुछ देंगे वही मेरे मनुरत को पूरा करेगा मा को बेटे की इस रूप पर अभी यकीन नहीं हो रहा था उन्होंने कहा बेटा तुम पहले घर के अंदर आ जाओ अजितनात ने मना कर दिया और कहा नहीं मा मैं बिना भिक्षा लिए ना तो घर के अंदर आ सकता हूं और नहीं यहां से जा सकता हूं जो कुछ भी हो वो मुझे दे दीजिए इसके बाद ही मैं यहां से जाओंगा मा बेटे की जिद के आगे हार गई घर के अंदर गई और थोड़े चावल और पैसे लाकर अधितनात के पात्र में डाल दिये भीक्षा पाने के बाद अधितनात पीछे मुड़े और वापस चल दिये आखों में आसों लिए मा घर के दर्वाजे पर खड़े होकर अपने बेटे को जाते हुए देखती रही योगी अधितनात सन्यासी बन गए पिता आनन सिंग आये अपने बेटे को इस रूप में देखकर रो पड़े कहने लगे बेटा चलो लौट चलो हमारे साथ लेकिन योगी नहीं गए पिता निराश होकर लौट गए उन्हें शायद उमीद थी कि वो बेटे को अपने घर वापस ले आएंगे इसलिए वो अपकी बार अपनी पतनी सावेतरी के साथ गोरकपूर पहुँचे योगी अधितनात को देखते ही मा रो पड़ी उस वक्त महराज अवेतनात मंदिर में ही थे सावेतरी ने कहा महन जी मेरे बेटे को लौटा दीजिए महराज ने कहा चार बेटे हैं तुम्हारे एक बेटा हमें दे दो सावेतरी देवी को इसके बाद कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कभी महराज को देखती कभी अपने बेटे को तो कभी चछत की तरफ आखों के आसु सूख गए थे फिर वो कुछ नहीं बोली अपने पती के तरफ देखा और बाहर चले गई उनीस सो अल्ठानवे में योगी अजतिनाद सांसद बन गए परिवार के लोग मिलने आए सबी खुश थे पिता आनन सिंग और मा सावेतरी देवी भी एक जगडे से कैसे शुरू हुई योगी अजतिनाद की राजनीती और कैसे बने योपी के दूसरे बार सीयम बात है मार्च उनीस सो चुरानवे की जब मठ दौरा संचालित इंटर कॉलेज की कुछ छातर बाजार में एक कपड़े की दुकान पर खरिदारी करने गए वहां मोल भाव को लेकर दुकानदार से जड़प हो गई इसी दौरान दुकानदार ने अपनी रिवालवर निकाली और हवा में फैरिंग भी कर दी इस से आसपास हडकंप मच गया पुलिस ने कारवाई चातरों पर ही कर डाली और पुलिस चातरावास में गुज गई अगले ही दिन चातरों का गुट एकठा होकर दुकानदार के खिलाव कारवाई की मांग करने लगे इन चातरों का नेत्रित्व कर रहा था एक भगवा वस्तर पहना सन्यासी जोश से भरा ये निटर सन्यासी को देख लोग अचम्बित हो गए थे ये भगवाधारी मादर 21 साल का युवा योगी अधितनात था योगी की नेत्रित्व चमता और हिंदुवाधी विचारदारा इंटर कॉलेज के चातरों को काफी पसंद आई और उन्हें योगी में अपना नायक दिखने लगा चातर योगी से जुड़ते चले गए और यहां से योगी एंगरी यंग मैन वाली चवी के साथ राजनीती में घुज गए महंत वैदनात जो गोरकपूर लोगसभा चेतर के सांसत थे उन्होंने अपने पीरिय सेश योगी आदितनात की हिंदू युवाओं में बढ़ती लोगप्रियता को देखते हुए अपनी सीट से चुनाओं लड़वाया उन्हें सो अल्ठानवे में योगी ने अपना पहला लोगसभा चुनाओं गोरकपूर से लड़ा और मातर 26 साल की उमर में सांसत चुन लिये गए लगातार पांच बार सांसत चुने जाते रहे योगी अधितनात ने हिंदूत्व की राजनीती को ही हमेशा अपना आधार बनाया उन्होंने नीजी सेना हिंदू युवा वाहिनी की अस्थापना की योगी ने इसे सांस्कृतिक संगठन का नाम दिया लेकिन ये संगठन रक्षा दल के रूप में काम करने लगी हिंदू विरोधी, राष्ट्र विरोधी और माववादी गतिवीदियों को नियंद्रित करती है इस संगठन पर मुसल्मानों पर हमले और सामपरदाइक माहौल खराब करने के कई मामले दर्ज हैं योगी आज तनात के राजनीती में आने के बाद इन पर भी दंगा करवाने हत्या के पर्यास जैसे कई मामले दर्ज हैं 2016 में केंद्र की हिंदुत्व की राजनीती करने वाली पाटी भाजपा ने ये भाप लिया था कि उत्तर परदेश में हिंदु राष्टरवादी चेहरे पर विधान सभा चुनाओ लड़ा जाए तब तक योगी एक कट्रवादी हिंदु नेता के रूप में उभर चुके थे उनके समर्थक उन्हें हिंदु पुनर जागरन का महा नायक मान रहे थे योगी को मुख मंतरी का चेहरा बना कर भाजपा ने चुनाओ लड़ा और उत्तर परदेश में भाजपा भारी बहुमत हासल करते हुए अपनी सरकार बनाई और योगी उत्तर परदेश के युवा नेता के तौर पर पहली बार मुख मंतरी बने वहीं दूसरी बार 2022 में दुबारा पहले से अधिक सीटों से जीत कर उत्तर परदेश के मुख मंतरी फिर से बने दोस्तों आपके लिए ये इस्टोरी लिखीती हमारे साथी फराज जमाल ने अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करते चले जिसे जब भी हम कोई नई वीडियो लेकर आएं तो आपको पता चल जाया करें आज के लिए इतना ही कल फिर मिलते हैं किसी नए किस्से के साथ तब तक के लिए नमस्कार